नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लीडा आप सभी को Rajasthan Computer anudeshak bharti की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंदर हम जो है फर्स्ट पेपर की तैयारी के लिए जो है general science के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको डेली बेसिस पर क्लियर कर रहे हैं। आज हमारी जो है सेकंड टेस्ट सीरीज है, इससे पहले एक टेस्ट सीरीज और अपलोड कर दी गई है, आप उसको जरूर देखिए। सुबह आठ बजे आपके लिए जो है ये general science की जो है टेस्ट सीरीज चल रही है और टेक्निकल पार्ट का जो एग्जाम जो क्लास है वो आपको शाम को चार बजे देखने को मिल जाता है। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न आपके सामने लेके आ रहा हूं। उससे पहले एक और चीज आपको बताना चाहूंगा कि आपको जो है प्रत्येक क्वेश्चन के लिए दस सेकंड का जो है एक सीमित समय दिया जाएगा, तो उसी समय अंतराल के दौरान रहते हुए आप जो है अपना आंसर कमेंट बॉक्स में सभी को लिखना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन के ऊपर है साथियों, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर स्थित है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर स्थित है? तिरुवनंतपुरम, लखनऊ, बैंगलोर या फिर अहमदाबाद? तो जल्दी से सभी इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दें भाई। तो देखिए, पहले प्रश्न का उत्तर आपके सामने लेके आ रहा हूं, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहां पर स्थित है? तो प्रश्न संख्या एक का जिन्होंने उत्तर दिया अपना उत्तर जांच करें। इसके अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, तिरुवनंतपुरम में स्थित है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर। अगला प्रश्न, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी, एंटोमोलॉजी, नेफ्रोलॉजी या फिर जीनेटिक्स? तो देखिए, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? इसका उत्तर होगा आपके ए, माइकोलॉजी। क्या कहलाता है? माइकोलॉजी कहलाता है कवकों का अध्ययन। अगला प्रश्न है आपके, सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी, एकोरिक्स, एस्ट्रोनॉमी या फिर न्यूमिस्मेटिक्स? तो सभी जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में देवें। तो देखिए भाई, प्रश्न संख्या तीन के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके डी, न्यूमिस्मेटिक। ठीक है, न्यूमिस्मेटिक भी कह सकते हैं आप। सिक्कों का अध्ययन जो होता है वो आपका क्या कहलाता है? न्यूमिस्मेटिक कहलाता है। अगला प्रश्न है, सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहां पर स्थित है? सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान केंद्र कहां पर स्थित है? हैदराबाद, बेंगलोर, त्रिवेंद्र, त्रिवेंद्रम और कोलकाता।
तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या चार का राइट आंसर होगा आपके ए, हैदराबाद में। सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान के अंदर जो है, सेलुलर और मॉलिक्यूलर जीव विज्ञान के अंदर आपके हैदराबाद में स्थित है। अगला प्रश्न, centre for DNA fingerprint and diagnostic अवस्थित है। Centre for DNA fingerprint and diagnostic कहां पर अवस्थित है आपका? कोलकाता, नई दिल्ली, अहमदाबाद और हैदराबाद। तो देखिए प्रश्न संख्या पांच का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या पांच का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके D, Hyderabad. Centre for DNA fingerprint and diagnostic कहां पर स्थित है भाई आपके? हैदराबाद में स्थित है centre for DNA fingerprint and diagnostic. अगला प्रश्न है, आधुनिक वर्गीकरण का पितामह किसे कहा जाता है? आधुनिक वर्गीकरण का पिता किसे कहा जाता है? लेमार्क, अरस्तु, डार्विन और लीनियस को। तो जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दें सभी। तो देखिए प्रश्न संख्या छह का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या छह का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके डी, लीनियम, लीनियस को। आधुनिक वर्गीकरण का पितामह किसे कहा जाता है? तो आधुनिक वर्गीकरण का पिता लीनियस को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कोशिका का अध्ययन किसे कहते हैं? कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? पोमोलॉजी, फंगोलॉजी, साइटोलॉजी या फिर एंथ्रोलॉजी। चलिए बहुत ही बढ़िया आंसर आप सभी का आ रहा है। प्रश्न संख्या सात के अंदर आपका उत्तर देके प्रश्न सात के अंदर आपका राइट आंसर होगा सी, साइटोलॉजी। कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है कोशिका का अध्ययन। अगला, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? वॉटसन एंड क्रिक, लाइस, स्लाइडेन व स्वान, बेंटिक एवं बेस्ट तथा आस्पडीन एवं प्रिस्टले। तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या आठ का जिन्होंने उत्तर दिया अपना उत्तर जांच करें। प्रश्न आठ का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके बी, स्लाइडेन एवं स्वान। कोशिका सिद्धांत का जो प्रतिपादन है, कोशिका सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वो स्लाइडेन और स्वान ने किया था। अगला प्रश्न है, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो देखिए शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी, डर्मेटोलॉजी, नेफ्रोलॉजी या फिर क्रोमेटोलॉजी। तो जल्दी से इसका उत्तर बताएं।
तो देखिए शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो शैवालों का अध्ययन जो है वो आपके फाइकोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी कहलाता है। अगला प्रश्न है, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहां पर स्थित है? नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहां पर स्थित है? देहरादून, पुणे, नासिक और लखनऊ। तो देखिए प्रश्न संख्या 10 का उत्तर आपके सामने। प्रश्न संख्या 10 के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके B Pune. National chemical laboratory जो है वो आपके पुणे के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न है, मलेरिया रिसर्च सेंटर कहां पर स्थित है? मलेरिया रिसर्च सेंटर कहां पर स्थित है? कोलकाता, दिल्ली, मुंबई और मद्रास। तो देखिए प्रश्न संख्या 11 का उत्तर आपके सामने। प्रश्न 11 का राइट आंसर होगा आपके बी दिल्ली में स्थित है। मलेरिया रिसर्च सेंटर दिल्ली में स्थित है। अगला प्रश्न, अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित है? अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित है? तो जल्दी से बताएं भाई, पीसी कल्चर, एपीकल्चर, सेरिकल्चर या फिर आपके वीटी कल्चर। तो देखिए अंगूरों का उत्पादन किससे संबंधित है? प्रश्न 12 का राइट आंसर होगा आपके डी वीटी कल्चर से संबंधित है अंगूरों का उत्पादन। अगला प्रश्न है, नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? नेत्र रोग का चिकित्सक क्या कहलाता है? ऑकुलिस्ट, ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट, ऑनिरोलॉजिस्ट या फिर एंटोमोलॉजिस्ट। नेत्र रोग का जो चिकित्सक होता है वो क्या कहलाता है? जल्दी से बताएं इसके बारे में अपना उत्तर। तो देखिए प्रश्न संख्या 13 का उत्तर आपके सामने, इसका राइट आंसर होगा आपके बी ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट। ठीक है, ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट जो है वो कहलाता है नेत्र रोग का चिकित्सक। अगला प्रश्न है, वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां पर स्थित है? वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहां स्थित है? रांची, राजमुंद्री, इज्जत नगर या फिर कोयम्बटूर। तो देखिए प्रश्न संख्या 14 का उत्तर आपके सामने, इसका राइट आंसर होगा आपके सी इज्जत नगर में स्थित है। वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट इज्जत नगर में स्थित है। अगला प्रश्न है 15वां, किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? किस विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी, ऑप्टिक्स और सिस्मोलॉजी।
तो देखिए प्रश्न संख्या पंद्रह का राइट आंसर होगा आपके बी, ऑर्निथोलॉजी। क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी। किसी विज्ञान में पक्षियों से संबंधित अध्ययन जो है वो आपके ऑर्निथोलॉजी कहलाता है। अगला प्रश्न है आपके प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहां पर स्थित है? प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? धनबाद, वाराणसी, जलगोड़ा और गांधीनगर। तो देखिए भाई प्रश्न संख्या सोलह का उत्तर आपके सामने, प्रश्न सोलह का राइट आंसर होगा आपके डी, गांधीनगर में स्थित है। प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान गांधीनगर में स्थित है। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? करनाल, कोयम्बटूर, जमशेदपुर और कानपुर। तो देखिए वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? सॉरी राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? प्रश्न संख्या सत्रह के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, करनाल में स्थित है। कहाँ? करनाल में स्थित है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में स्थित है। अगला प्रश्न है वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरस का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी, कॉस्मोलॉजी, मेटालर्जी और फिर आपके इथोलॉजी। तो सभी इसका उत्तर जो है सभी कमेंट बॉक्स में देवें। तो देखिए प्रश्न संख्या अठारह का उत्तर आपके सामने, वायरस का जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? तो प्रश्न संख्या अठारह के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, वायरोलॉजी। क्या कहलाता है भाई? वायरोलॉजी कहलाता है वायरस का अध्ययन। अगला प्रश्न है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क कहां पर स्थित है? भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहां पर स्थित है? ट्राम्बे, कलपक्कम, नागपुर और देहरादून। तो प्रश्न संख्या उन्नीस का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या उन्नीस के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, ट्राम्बे में स्थित है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहां पर है भाई? आपके ट्राम्बे में स्थित है। अगला प्रश्न, नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर कहां पर है? National brain research centre Delhi में, गुड़गांव, लखनऊ या फिर राजमुंद्री में। सभी अपना उत्तर बताते रहे भाई कमेंट बॉक्स में।
तो देखिए प्रश्न संख्या 20 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 20 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके बी गुड़गांव में। नेशनल ब्रेन रिसर्च सेंटर जो है वो आपके गुड़गांव में स्थित है। अगला प्रश्न, जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवों में पाए जाने वाले रोगों का अध्ययन जो है वो क्या कहलाता है? पैथोलॉजी, पैरासीटोलॉजी, कैरियोलॉजी या फिर आपके फाइलोजिनी। तो सभी इसका उत्तर बताएं भाई कमेंट बॉक्स में। तो देखिए प्रश्न संख्या 21 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 21 के अंदर राइट आंसर होगा ए पैथोलॉजी। जीवों में पाए जाने वाले रोगों का जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? आपके पैथोलॉजी कहलाता है। अगला प्रश्न है आपके बाईसवां, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? कीटों से संबंधित विज्ञान की जो शाखा होती है वो क्या कहलाती है? एंटोमोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी, मैमोलॉजी और इक्थियोलॉजी, इक्थियोलॉजी। तो देखिए प्रश्न संख्या 22 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 22 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके ए एंटोमोलॉजी। क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी कहलाता है। कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा एंटोमोलॉजी कहलाती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अभी तक जिस भी साथी ने इस वीडियो के ऊपर लाइक बटन नहीं प्रेस किया है तो प्लीज लाइक बटन प्रेस कर दें और वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके हर एक शेयर से हमें भी मोटिवेशन मिलता है, हमें भी आगे से आगे आपके लिए ऐसे कंटेंट बनाने में जो है ज़्यादा जो है मज़ा आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या 23 की ओर। जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? अरस्तु, लेमार्क एवं ट्रेविनेस, पुरकिंजे या फिर वॉन मॉल। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, जीव विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? लेमार्क और ट्रेविरेनस ने। ठीक है, लेमार्क और ट्रेविरेनस ने सबसे पहले जो है आपके जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया था। अगला प्रश्न है, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु, हिपोक्रेटस, डार्विन और लेमार्क।
तो देखिए प्रश्न संख्या 24 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 24 का राइट आंसर होगा आपके बी, हिप्पोक्रेटस। क्या है? हिप्पोक्रेटस, चिकित्सा शास्त्र का जनक हिप्पोक्रेटस को कहा जाता है। अगला प्रश्न है ट्यूबरकोलिसिस, ट्यूबरकोलिसिस रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है? ट्यूबरकोलिसिस रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो ट्यूबरकोलिसिस रिसर्च सेंटर का जल्दी से बताएं भाई सभी कमेंट बॉक्स में उत्तर। तो देखिए आपके सामने इसका उत्तर लेके आ रहा हूं प्रश्न संख्या 25 का, जिन्होंने उत्तर दिया प्रश्न 25 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके सी, चेन्नई में। ट्यूबरकोलिसिस, ट्यूबरकोलिसिस कुलोसिस रिसर्च सेंटर जो है वो आपके चेन्नई में स्थित है। अगला प्रश्न है centre for advance technology, centre for advance technology कहाँ स्थित है? इंदौर, मसूरी, देहरादून और नैनीताल। चलिए अब आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या 26 के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके ए, इंदौर में। सेंटर फॉर एडवांस टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है भाई? आपके इंदौर में स्थित है। अगला, मधुमक्खी पालन किससे संबंधित है? मधुमक्खी पालन किससे संबंधित है? सेरिकल्चर, एपिकल्चर, हॉर्टिकल्चर और एकोस्टिक्स से। तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। मधुमक्खी पालन जो है वो किससे संबंधित है? प्रश्न 27 के अंदर आपका राइट आंसर होगा बी, एपीकल्चर से संबंधित है। मधुमक्खी पालन एपीकल्चर से संबंधित है। अगला, भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? भूकंपों का अध्ययन क्या कहलाता है? सिस्मोग्राफ, सिस्मोलॉजी, एपिग्राफ या फिर एंटीमोलॉजी। तो देखिए प्रश्न संख्या 28 का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 28 का जो राइट आंसर है वो होगा आपके बी, सिस्मोलॉजी। क्या होगा? सिस्मोलॉजी कहलाएगा। भूकंपों का अध्ययन सिस्मोलॉजी कहलाता है। अगला, आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? थियोक्रेट्स, थियोफ्रेट्स, लीनियस, वॉन वेयर या टी एच मार्गन।
तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का उत्तर लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या उनतीस के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके बी, लीनियस। क्या कहलाता है? लीनियस। आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक लीनियस है। अगला लोनियस, सॉरी। अगला है जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? जल्दी से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताएं। जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु, थियोक्रेट्स, माइकेली या फिर एनग्रीयू। तो देखिए भाई जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? प्रश्न तीस के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए, थियोफ्रेट्स। किसे? थियोफ्रेट्स को कहा जाता है आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक। अगला जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? सॉरी इसमें कंफ्यूज हो गए, हम ऊपर के वाले में चले गए थे। ठीक है, प्रश्न संख्या तीस में यहाँ पर ये जो है हमारा ये वाला ऑप्शन अरस्तु जो है वो सही होगा। सॉरी यहाँ पर इसके लिए माफी चाहूंगा। जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। अगला है ट्रेड मिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ट्रेड मिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? हृदय, फेफड़ा, गुर्दा या फिर पैर। तो देखिए प्रश्न संख्या इकतीस का उत्तर आपके सामने, प्रश्न इकतीस का राइट आंसर होगा आपके ए, हृदय। ट्रेड मिल टेस्ट जो है वो हृदय की, हृदय चिकित्सा से संबंधित है। अगला होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो बताएं भाई होमोसेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? बाघ, मेंढक, मनुष्य या गुलाब। तो देखिए भाई इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या बत्तीस का जिन्होंने उत्तर दिया, उत्तर देखिए इसका उत्तर होगा आपके सी, मनुष्य। होमोसेपियंस जो है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस। अगला स्वप्नों का अध्ययन क्या कहलाता है? स्वप्न जो आते हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है? इथोलॉजी, फ्रोएनोलॉजी, ओरिनोलॉजी या क्रोमे क्रोमेटोलॉजी। तो देखिए तैतीसवें प्रश्न का उत्तर आपके सामने, प्रश्न संख्या तैतीस के अंदर आपका राइट आंसर होगा सी, ओरिन ओनिरोलॉजी। क्या कहलाता है? ओनिरोलॉजी कहलाता है, स्वप्नों का अध्ययन ओनिरोलॉजी। अगला केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहां पर अवस्थित है? केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहां अवस्थित है? लखनऊ, गुड़गांव, खड़गवासला या फिर आपके मुंबई।
तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न का भी उत्तर लेके आ रहा है। प्रश्न संख्या चौंतीस का जिन्होंने उत्तर दिया है, प्रश्न चौंतीस के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए लखनऊ। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है। अगला है, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? पोमोलॉजी, मायोलॉजी, कॉर्डियोलॉजी या फिर हिस्टोलॉजी। तो देखिए फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? प्रश्न संख्या 35 का उत्तर आपके सामने। प्रश्न संख्या 35 के अंदर आपका राइट आंसर होगा ए पोमोलॉजी कहलाता है, फलों का अध्ययन पोमोलॉजी। अगला है, मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? मानव विकास का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी या फिर गाइ गाइनोकोलॉजी। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, प्रश्न 36 का जो राइट आंसर है वो होगा आपके बी एंथ्रोपोलॉजी। क्या मानव विकास का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी कहलाता है। अगला है, ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? कोशिका संरचना, आंख, नाक या अस्थियां। ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन कहलाता है भाई बताइए। तो देखिए प्रश्न सैंतीस के अंदर आपका उत्तर, प्रश्न सैंतीस का राइट आंसर होगा आपके डी अस्थियों का अध्ययन आपके क्या कहलाता है? ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। अगला प्रश्न, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? लखनऊ, गुड़गांव, खड़गवासला या फिर मुंबई। तो देखिए आपके सामने इस प्रश्न को उत्तर लेके आ रहा हूं। प्रश्न संख्या अड़तीस का जिन्होंने उत्तर दिया है, प्रश्न अड़तीस के अंदर आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपके ए लखनऊ। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में स्थित है केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान। उनचालीसवां नंबर प्रश्न है, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहां पर अवस्थित है? शिमला, गुड़गांव, कटक या मुंबई। तो देखिए प्रश्न संख्या उनचालीस का उत्तर आपके सामने, प्रश्न उनचालीस का राइट आंसर होगा आपके सी कटक। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है भाई? आपके कटक में है। और लास्ट प्रश्न है, कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? कीटों का अध्ययन क्या कहलाता है? इक्थियोलॉजी, डेंड्रोलॉजी, एंटोमोलॉजी या फिर शारोलॉजी।
तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर आपके सामने, प्रश्न चालीस का राइट आंसर होगा आपके सी, एंटोमोलॉजी। क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी कहलाता है कीटों का अध्ययन। तो साथियों ये थे हमारे आज के टॉप फोर्टी क्वेश्चंस आज की टेस्ट सीरीज से संबंधित। अगर आपको ये वीडियो रियलिटी में हेल्पफुल और अच्छा लगा है तो प्लीज इसको जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है। और आपको नेक्स्ट टेस्ट सीरीज को अगर टाइम टू टाइम देखना है तो आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी ऑन करना पड़ेगा और ऑल के ऊपर जरूर आप ऑन करते हैं, जिससे मेरी हर एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। ध्यान रखिए सेकंड पेपर की तैयारी के लिए आपके शाम को चार बजे क्लास आ रही है तो उसको भी आप जरूर ज्वाइन करते रहें। इसी के साथ आपका अपना भाई संपत लेड़ आप सभी से अलविदा लेता है। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।